हेलो वरिवन, आइम सार्थक, सीनल फेकल्टी, अभिमन्यु आईएस, तो आज के हमारा जो टॉपिक है वीडियो का, वो क्या है? है सेस टॉपिक्स के लिए हमारी जो प्रिपेशन की स्ट्रेटिजी क्या रहनी चाहिए? कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं, सबसे पहले स्टार्टिंग में क्या करना चाहिए, कितना टाइम लगाना चाहिए, डेली कितने घंटे देने हैं, क्या शिड्यूल होना चाहिए, आज मैं आपके सामने वीडियो के अंदर इन कोशन का आंसर देने के लिए आपके ले, तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम, एट स्टार्ट आवर वीडियो, सबसे पहली चीज, वाट शुड बी अर फर्स्ट आप, आपका सबसे पहला स्टेप क्या होना चाहिए, प्रिप्रेशन का, सबसे सिंपल आंसर मैं आपको दूँगा, पस्टिंग, लोग नॉर्मली जब बन दें, सब प्रिपेशन के लिए, हैसे टुटी, इनुटी, इफोर के लिए, हैसी एस के लिए, या किसी भी, एट से सिविल सबीसिज अग्राम के लिए भी, हर कोई पहले आपको बोलेगा कि स्लेबर्स देखो, स्लेबर्स देखो, वाट वाट आई विल कि स्लेबर्स देखके, ज़्यादा कुछ चीज़े नहीं समझ में आने वाली, स्लेबर्स के टॉपिक्स भी आपको कुछ रिलेट नहीं कर पाऊगे, विकाज अभी, वैं सिर्फ बिगिनर्स की बात कर रहा हूं, इनके लिए तो कोई टॉपिक जब तक नहीं पढ़ोगे, स करना है कि समझ में इस लिए टॉपिक के बारें बात करना है, कैसे रिलेट करना है, तो पहला स्टैप आपको सबसे पहला होना चाहिए, तो प्रिवियस येर पेपर अनलिसस, ज़ादा चीज़ों को नहीं कॉंप्लिकेट करना, जो रीसेट अभी अपना है हुए है, फॉड का अंदर आप सबसे पहले उसका भी आप प्रिल्मिक का इसमें सबसे पहले कौन से इसके प्रिल्म के वेपर कि इससे स्टार्ट करेंगे विज गेज़ बुचे ए ग pont рाप देखेंगे दो और सबसे पहले स्टार्टिंग में जी एस वन देन जी एस टू विच इस सी सेट अब क्या एक ही बारी में देखके समझ में आएगा आइकन शियोरली से अगर आप बिगिनर हो तो उस चीज में भी ज्यादा क्लेटी नहीं एगी हां बट कुछ ना कुछ डेफिनेटली आपको ची इस इस से आ रहे हैं इस सब्जक्ट से कोशन पूछे जा रहे हैं तो मैं कैसे प्रिपेर करना है अब मैं आपके लिए सब्सक्राइब करते हो लाइक अगर ऐसे 2023 का देखें तो यूविल फाइंड कि यहां पर हर्याना वाला जो पार्ट था उसने कंबैक किया हर्याना के ज इसके लास्ट यह साइब कंपेर करें तो वहां पर काफी कम कुशन पूछे दे हर्याना स्पेसिफिक कोशन होते हैं बट यहां पर दुबारा कम वैक हुआ तो हमें यहां से क्या सीखने को मिलेगा यार यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है यू नीड टू प्रिपेर दिस व इसको तो बहुत अच्छे करना यह आपको कहां से पता लगा कि आपको स्लिवर्ज देखके पता लगा नो यह आपको प्रिवेसर पेपर देखके सवज में आया है अब यहां पर एक और चीज इंपॉर्टेंट है कि क्या सिरफ एक साल का विपर देखना है नो नौट अट साल के जो भी पिछले पांच पेपर देखने बंते हैं इसको प्रिवर्स ओर्डर में देखे नौट यह आपको पिछले स्टार्टिंग से नौट अट इसके पहले कौन सा हुआ है आपको रियलाइज होगा कि ड्रास्टिकली पिछले तीन साल से जो पेपर हुए एक दों से ट्रेंड चेंज हुए नाओ तो एक्जाम इस मोर एनलेटिकल एनलेटिकल से भी ज्यादा एंसी आर्टी बेस्ट अब क्या एंसी आर्टी इसकी भी बहुत जादा इंपॉर्टेंस है पिछले वाला एच्छे से हुआ था वहां पर तो डारेक्ट कॉशन से एंसी आर्टी से जो 2022 के अंदर हुआ था तो अब ही जो बता रहे हैं कि फर्स्स तिंग जो हमने देखी कि जो टॉपिक हमें समझ में आया एक अपना हर्यानाची के सबसे पहले काम हमारा होगा कि हम करेंगे प्रीवेस यह पेपर ओके नाओ अब हम क्या कर नहीं है कि नाओ लेट्स जॉट डाउन थे टॉपिक्स आपको कौन कौन से टॉपिक्स या फिर आईवूट से सब्जेक्ट प्रिपेर करने हैं अब आपने यह देख लिए हमारा पहला स्टेप क्या है प्रीवेस यह पेपर उसके बाद सेकिंड स्टेप क्या होगा अब आप क्या गेर आपको अब उसके बाद आएंगे हम टॉपिक्स पर आपने स्लेवर्श देख लिए कबर आपको देखने कोन को से subject प्रिपेर करने कों से कवर्णने करने को एक सुम ने देखी लिया फर्स्ट हरयाना specific पार्ट इसको सिंप्ली हरयाना जी के बौल दते हैं सिंप्र current static दोनों आजाएंगे second the most important thing which is NCRT अब मैं आपको यह वोलूगा कि NCRT स्थोब अभी से पढ़ना start कर दिजिए do it now दो इसे एक्जाम की notification कुछ नहीं पता किके December January February November के अंदर भी तीन चा महिने में कभी भी आ सकती है कि लेट से कि जनवरी में आ रही है आपको टार्गेट लेकर चलना है कि अथलीस नोटिविकेशन से पहले पहले मैं एंसी अटिस डिफिनेटली कम्प्लीट करके बैठाओं जरूर अच्छे से पढ़ी लिए कि और राइट तो आपको एंसे अच्छे से करने कौन कौन सी एंसे अटिस कावर करनी उसके लिए मैंने स्पेसिफिक लिए एक वीडियो बना रखी है यूँके चेक आउट वीडियो की एंसे आपको पढ़नी है ठीक है उसका लिंक में आपे आई बटन में ड्रॉप नां और वीडियो कोन कोन सी एंसे अटिस करनी है ओके देन उसके बाद और कोन सा चीज़े करनी होंगे अपने को करेंट अफेर्स अब आते बात करेंट अफेर्स की करेंट अफेर्स आपको एट लीस्ट पिछले लास्ट वन इयर के बहुत अच्छा से प्रिपेर करके जाने है एक साल के करेंट अफेर्स के लिए क्या करना है अगर आप नहीं पढ़ते तो आज से स्टार्ट कर दीजिए स्टार्ट गेटिंग हैबिच्वल टू रीडिंग नीजवेपर के एक बार को पढ़ने के अभी हैबिट डालोगे अभी टाइम भी जाज़ा लगेगा दोंट वरी धीरे धीरे वो टाइम डेफिनिटली कम हो जाएगा वो कैसे कम होगा आपको रेलिवेंट सेक्शन पता लगते चले जाएंगे क्या पढ़ना है नीजवेपर इस हर पढ़ने के साथ जोड़ा से इंट्रस्टिंग वह लगता है नीजवरों को पढ़ना तो ऑल्रैइट नीजवेपर इस बढ़नों के अंदर ही फिक है जब इतना कर लिया अब इसके बाद सब्से important step और सबसे ज्यादा neglected step the most important and the most and the most important and the most neglected section as well which is मोक टेस्ट अब आपका काम है इसके बाद मोक टेस्ट मोक टेस्ट भी लगाने मोक टेस्ट की भी पूरी की पूरी इंपॉरी इंपॉर्टेंस है you need to realize the importance of मोक टेस्ट मोक टेस्ट देके आपको परी weaknesses पता लगती है क्या analyze करेंगे आप you will be able to analyze your weaknesses i buy a mock test बोड़ा सब्जेक्स नहीं होते कि कहीं बारह आंदा सिर्फ सीली मिस्टेक्स बहुत जादा कर रहे होते हैं चीज़ें पड़ी होई आती है लेकिन कि पीछ रहे रहे हैं तो वह चीज़ें का से पता लेगी तो बहुत जादा इंपोर्टेंस इसकी इतनी जाद इंपोर्टेंस बताएजिए उतनी कम है अगला स्टाप आपको होना चाहिए मोग टेस्ट जब इतना सब कर लिया पढ़ाई वाला पार्ट पूरा कर लिया आपने प्रिवेश यृप पेपर अनलाइस कर लिए उसके अदम सब्सक्राइब काफी कोर्स पेंडिंग होता है क्या पार्ट आएगा आपका सब्जेक्ट आएंगे आपके अल्राइट इस बाकी बचा हुआ आपका जो कोर्स है यह कैसे कवर करना है वह बाद में करेंगे पहले आप NCRT से कवर कीजिए इस पर भी मैं बताऊंगा आपको सब्सक्राइब करनी है इस वीडियो के निए अब भी पहले आप अच्छे से कवर कर लीजिए इतना पार्ट कर लीजिए प्रीवेसर पेपर एंगलिस दू देस फरस्ट इस इतना तो कीजी अल्राइट जैन अब आती है बात इसके बाद प्रिलिम्स तक की होगा इसका आती में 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 के लिए क्या करना है कि या देवन से अंसर एट नि सटार्ट कर देनी चाहिए answer and no definitely no because you won't be able to do that in fact देवन से answer writing नहीं स्टार्ट करनी आपको पहले आपको क्या करना है first prepare some topics पहले थोड़ा पढ़िये prepare topics at least कुछ गेन कीजिए थोड़ा सा habitual हो ये पढ़ाई से prepare topic थोड़ा पढ़ने के बाद then you have to start the answer writing और फिर उसके बाद answer writing आपकी चलने चाहिए daily basis पर मेंस की ज्यादा टेंशन नहीं आपका ज्यादा फोकस प्रिलेंस ओरियंटेड होना चाहिए अभी के लिए एक बाद थोड़ा सा उस पर grasp आ जाएगी मेंस के साथ आज़ा आंसर एटिंग करते रहेंगे then you will move on to me because why I am saying this कि prelims oriented as such खाली prelims oriented preparation होती भी नहीं है आप किसी topic को अगर prepare कर रहे हो उसको wholesome पूरे तरीके से ही prepare किया जाता है तो automatically आपकी मेंस की preparation भी वहां हो रही है prelims और मेंस में जाट difference आजाएगा वह answer rating में आएगा that is the reason I am suggesting कि डेली बेसे पर आपको ऑनसर रेटिंग करनी है तो आपकी दोनों की दोनों की इंटीग्रेटीड फिर्पेशन है उस साथक्याथ हो जाएगी लेकिन आपके दिमांग में ज्यादा फोकस पहले आपका prelims होना चाहिए इन चीजों को इस दिमांग में clarity रखिए क्लारीटी रखिए क्या करना है फोकस होना चीज कैसे करना चीजें बहुत इसी यह जाती है पर रॉलम आती है जब हम एक हैफ हैजर्ड मैनर में रेंडमनेस की अंदर कुछ भी करने लग जाते हैं आपको वह नहीं करना है आपको इसी पैटन के चलना है पहले सबसे पेपर के दुबारा रेपीट कर रहा हूं प्रीए सीयर पेपर इसके बाद अपनी एंसी आर्टीज लेबस को देखना है एंसी आर्टीज करनी है उसके बाद अपने न्यूसेपर को साथ करना है इतना करने के बाद पिर आपको थोड़ा अंसर रेटिंग वगरा स्टार्ट करनी है कि यह सब कर लिया आप इसके पाद एक चीज़ और बचेगे आपकी इस वाट ऑप्षिनल को चूज करना बनाई है इसके ऊपर आई विल मेका सेपरेट वीडियो इस वीडियो के निदर इसकी बात नहीं करेंगे कि ऑप्षिनल के लिए क्या स्टेजी रखनी है आपको इसके लिए एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा मैं अब भी के लिया पहले सिर्फ जीएस पर और इंपॉर्टेंट चीज़ आपको अपना शिड्यूल रखना है भी कि थ्री सिर्फ तीन से चार महीने तो फॉर बंस जितना ही मैंने पार्ट आपको बताया है थ्री टू फॉर बंस के अंदर अंदर आपको पूरा कंप्लीट करना है किसी भी हाल में से चार मेंने के अंदर सब कुछ कंप्लीट करना ही करना है है कभी भी नोटिफिकेशन आए कुछ भी आए अगर आप आप से स्टार्ट कर रहे है अगले तीन से चार महीने के अंदर आपको इसाब कंप्लीट करें लिए अच्छे से सॉलिद्ली पूरा राइट तो इस वीडियो आज के लिए इतना ही था एक बहुत इंपॉर्टन इ 33 अभी मन्यू आईएस वी वर एबल तो सिक्योर मोर दन 25 सेलेक्शन इस यह एस वेल और आप इस फ्रेम का पार्ट बनना चाहते हैं कि नहीं बनना चाहते हैं है आई सिंसेरली होब कि आपका अंसर यह सी होगा तो इस पर दैट यह लाँचिंग यह लाँचिंग एन एच्छिस स्पेसिफिक आफ्लाइन बैच रॉम्ट ऑस्पीशिएस देओं ऑन ऑस्पीशिएस देओं अफ हर्याना डेव इस फर्स नवंबर एक नवंबर से हम एच स्पेसिफिक आफ्लाइन बैच लॉंच कर रहे हैं इसकी कोई जो भी क्वेरी जैसे रिलेटेट नीचे सपोर्ट नमबर है माँ पर कॉल करके आप पूछ सकते हैं इस स्पेसिफिकली फोर हर्यां एच्छिएस एन अफ्लाइन बैच जितनी जल्दी हो सकेंगे ज़ाइन एहाद रहेंगे प्रेस कम होगा प्रिपरेशन का अच्छे जब रिपरेशन होते होलसम प्रिपरेशन होती है अल्राइट विद आइश्यू गुद लुद लुग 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 फूट एंडिवर्स अंटिल आवर नेक्स वीडियो स्टे कनेकिट विद अभी पीडिया तो we have reached the end now so take care and